जिसके हाथ में बंदूक रहती है, जिसे देखकर दुश्मन काप जाते थे, वो बनी है मिस यूएसे, ची हाँ, यूएस मिलेटरी की लॉजिस्टिक कमांडर बार्बर साल 2016 की मिस यूएस टूनी गई है, अमेरिका की इतिहास में ये पहली बार हुआ है कि किसी आर्मी कमांड ने ब्यूटी कॉंटेस्ट जीत कर मिस यूणिवर्स के लिए क्वालिफाई किया हुए, जंग के मैदान से, ब्यूटी पेचेंट के राम तक, जब यूएस आर्मी की फैशन स्टार ने, बिखेरा हुसन का जल्वा, तब मिलिटरी कमांडर बनी मिस यूएसे, रविवार को अमेरिका के लास वेकस में मिस यूएसे की शाम, देशाओना बार्बर के नाम रही, मिस यूएसे दोहजार सोला, देशाओना बार्बर, यूएस मिलिटरी की लॉजिस्टिक कमांडर और आईटी अनलिस्ट हैं, ऐसा पहली बार हुआ, जब किसी आर्मी कमांडर ने ब्यूटी कॉंटेस्ट चीता हो, उन्होंने मिस यूनिवर्स के लिए क्वालिफाई कर लिया है, 26 साल की देशाओना बार्बर ने 17 साल की ही उम्र में आर्मी जोईन की थी, बार्बर की मा, पिता, भाई और पहन भी आर्मी में काम कर चुके हैं, बार्बर का कहना है कि अगर बराग ओबामा कहते हैं तो वो इराक में जाकर भी लड़ाई करना चाहती है। मिस यूएस एक ब्यूटी कॉंटेस्ट में बार्वर से पूछा गया था कि वो जंग में महिलाओं की रोल को किस तरह से देखती है जवाब में देशाउना बार्वर ने कहा महिलाओं भी उतनी ही टफ है जितने मड़ अपनी यूनिट की कमांडर के तौर पर मैं पावरफुल भी हूँ और डेडिकेटिड भी यूएस चेंडर के आधार पर हमारी लिमिट स्टैन नहीं करता मिस यूएस से देशाउना बार्वर ने यूएस प्रेसिडेंशल इलेक्शन में रिपाब्लिकन कैंडिडेट बनने जा रहे डोनाल च्रम्प को भी नसीहत देडाली देशाउना ने कहा कि उन्हें फिजूल में बाते छोड़ कर असल मुद्दो पर ध्यान देना चाहिए मिस यूएस से पेजन जीतने के बाद अब देशाउना आर्मी के कुछ गंभीर मुद्दों की निकाम करना चाहती है जिसमें तनाव से जूच्टे मिलिटरी मेंबर्स और मिलिटरी मेंबर्स के बीच बढ़ती आत्महद्या की खटनाई एहम है